चलो स्टार्ट करेंगे। ओके, जब से लॉकडाउन हुआ है तब से जिंदगी बहुत डिफिकल्ट हुआ है सब क्लासेस का, सब क्लासेस का, ऐसा नहीं बड़ा छोटा और छोटा क्लास और बड़ा क्लास, सबका। अभी पेपर में ही देखो, तुम्हारे पास अगर न्यूज़पेपर आता है तो उसमें भी पता चलेगा नॉर्मली कितना एडवर्टाइजमेंट्स आता है रिजल्ट्स के बाद और इस साल कितना एडवर्टाइजमेंट्स आ रहा है रिजल्ट के बाद। तो बहुत कम एडवर्टाइजमेंट्स आ रहा है, नहीं तो डेली एक दो ऐड, तीन तीन ऐड, चार चार ऐड रहता है। अभी एकदम एक आध ऐड ही मैं देख रहा हूँ न्यूज़पेपर में, बहुत कम ऐड है। ठीक है, क्यों ऐड कम है? इस साल रिजल्ट के बाद, नीट के बाद ऐड पेपर में आया क्या देखो, तो फिर तुमको आइडिया आ जाएगा मैं जो बोल रहा हूँ वो सच है क्या नहीं। नहीं तो तुम लोग क्या बोलोगे, सर के पास इतना बड़ा गाड़ी है, उतना बड़ा गाड़ी है, सर क्या फेंक रहा होगा, ऐसा लगेगा तुमको। लेकिन हर टाइम पेपर तुम लोग नॉर्मल एनालिसिस करने का, पेपर में कितना एडवर्टाइजमेंट्स आता है नीट के बाद, अभी उतना आ रहा है क्या इस साल? नहीं आ रहा। क्यों नहीं आ रहा है? रिजल्ट नहीं है क्या? रिजल्ट अच्छा है इस साल, इस साल रिजल्ट अच्छा है, सबका स्कोर बड़ा है, रिजल्ट अच्छा है, है ही नहीं कैश, किसी के पास कैश नहीं है। ओके, तो तुम लोग जितने लोग क्लासेस कर रहे हो तो थोड़ा अंडरस्टैंड करो, फीस पे करो, ठीक है। अभी होपफुली चालू हो जाएगा नवंबर के बाद, अपना भी पेट भरना चालू हो जाएगा ऐसा लग रहा है आफ्टर नवंबर, लेकिन थोड़ा रुकना पड़ेगा। अपना मतलब मेरा, अपना तुम्हारा तो भर रहा है मुझे पता है, अपना मतलब मेरा, ठीक है। ओके चलो तो स्टार्ट करने का। तो मेरा नया शर्ट कैसा लग रहा है? मैंने कल नया शर्ट लिया, कैसा लग रहा है? वो तो बोला ही नहीं तुम लोगों ने। एक नाइन्थ के बच्चे ने फी पे किया था तो मैंने शर्ट नया लिया, कैसा लग रहा है? कुछ बोला ही नहीं तुम लोग, कुछ बोलते नहीं मेरे को, कुछ नहीं है। जब से ऑनलाइन लेक्चर स्टार्ट हुआ है कुछ इंटरेक्शन नहीं है, क्या है? कैसा लगा? अच्छा है। हाँ वो क्या हुआ इधर सौ रुपए पे, सौ रुपए में दो शर्ट आ रहे थे। इधर एक आदमी आया था, वो साइकिल पे शर्ट लेके आया था, उसके पास चालीस पचास शर्ट थे, सौ में दो, और फिर डेढ़ सौ में चार थे, लेकिन डेढ़ सौ मेरे पास नहीं था, तो सौ रुपए में दो शर्ट लिया, तो उसमें से एक है, कल दूसरा पहनूंगा, है ना? अच्छा है ना, ऐसा है। तो कल दूसरा दिखाता हूं तुमको, ठीक है।
और दूसरा एक बच्चा पूछ रहा है सर पैंट खरीदा कि नहीं था? नहीं, पैंट नहीं खरीदा, बस शर्ट खरीदा है, क्योंकि अभी नीचे पैंट पहनने का जरूरत नहीं ना, दिखता ही नहीं ना तुम लोगों को नीचे क्या है क्या नहीं, तुमको दिखता बस इसके ऊपर है, तो इसलिए पैंट नहीं खरीदा। अभी ऑफलाइन जब चालू हो जाएगा तब पैंट खरीदने का, ठीक है, ओके। तो नीचे पैंट वगैरह कुछ नहीं है, हाफ पैंट है। किसको कॉल करना था? हाँ, किस तुझे चाहिए क्या? वो फिर मैं बुलाता हूँ, उसका फोन नंबर लिया है, फोन नंबर लिया है, और किसी को शर्ट चाहिए तो बोलो। तो वो बोल रहा था डेढ़ सौ में चार देता हूँ। तो अभी क्या करना है, सौ में तो मैंने दो ऑलरेडी परचेस किया हूँ, तो अभी एक्स्ट्रा फिफ्टी दे के दो शर्ट लेने का, ऐसा मैंने ऑफर उसको उसके साथ डिस्कस किया था। और किसी को अगर चाहिए, सही है, नोमन बोल रहा है कि चाहिए उसको, तो उसको एक और, और किसी को चाहिए तो बोलो, ठीक है। एक्स्ट्रा फिफ्टी रुपीज देने का और दो शर्ट आएगा, तो ये एक और मैं लेता हूँ, ठीक है, ओके। चलो नोमन डील, अच्छा है, चलो चलो एक तो काम अच्छा हुआ आज। चलो तो क्या चल रहा था अपना, चलो टाइम पास छोड़ो, अभी इधर आ जाओ, टाइम पास छोड़ो, ठीक है। हाँ, और तो बच्चे का चल रहा था ना, आ, बच्चे का तो बोला था बच्चा ऐसा ही नंगा घूम रहा है मेरा वो, हाँ उसको भी खरीदा, उसको दस रुपए में दो चड्डी मिला, उसको भी खरीदा है। अभी कोई टेंशन मत लो, अभी सब अच्छा है। चलो आगे देखो, कौन है रे? वेंकटेश, वीडियो बंद करो, वीडियो बंद करो, नहीं तो कुछ तो तुम्हारा दिख जाएगा इधर। चलो तो क्या चल रहा है, तो अपना चल रहा है स्टैटिक फ्रिक्शन। तो अपना क्या चल रहा है, स्टैटिक फ्रिक्शन, ठीक है। तो स्टैटिक फ्रिक्शन मतलब क्या रहता है, ऑब्जेक्ट जब तक रुका हुआ है, object as long as stationary है, तब तक जो फ्रिक्शन काम करता है that is static friction. Object जब तक स्टेशनरी है तब तक जो भी, अ, फ्रिक्शनल फोर्स काम कर रहा है that is static frictional force. एक बार ऑब्जेक्ट मोशन में आता है तो हो जाता है काइनेटिक फ्रिक्शन। एक बार ऑब्जेक्ट मोशन में आता है तो उसके बाद जो भी फ्रिक्शनल फोर्स रहता है उसको बोलते हैं काइनेटिक फ्रिक्शन। अब काइनेटिक फ्रिक्शन दो टाइप्स का रहता है, ये मैंने पहले बोला नहीं था, अब बोल रहा हूं। काइनेटिक फ्रिक्शन रहता है दो टाइप्स का, एक तो रहता है रोलिंग एंड दूसरा रहता है स्लिपिंग। एक रहता है रोलिंग एंड दूसरा रहता है स्लिपिंग या फिर स्लाइडिंग, ठीक है, ओके। तो कैसा रहता है देखो, ये ऐसा है, ये ऐसा है हॉरिजॉन्टल लाइन, ठीक है। एक जमाने में मैंने केरल में फ्लड आया था, उसको कितना डोनेट किया था, 50,000। और अब ऐसा जमाना आ गया है कि मुझे डोनेशन मांगना पड़ रहा है, ठीक है। एक जमाना ऐसा था, मतलब छह महीने पहले, छह सात महीने पहले, तो केरल का जो फ्लड आया था एक, एक डेढ़ साल पहले आया था ना, तो उधर मैंने डोनेशन किया था। कितना डोनेशन किया था, 50,000 सीएम फंड में, chief ministers disaster relief fund में। अब आ, आज ऐसा जमाना आया है कि मुझे डोनेशन मांगना पड़ रहा है, ठीक है। अब डोनेशन नहीं है, तुम्हारे से जो मांग रहा हूँ वो फी है मेरा, वो, वो डोनेशन नहीं है वैसे। चलो चलो इधर देखो, ठीक है। चलो उसके पहले वो ब-, कौन है वो, बाबा आमटे, बाबा आमटे का बेटे प्रकाश आमटे, प्रकाश आमटे उनको डोनेट किया था, 25,000 किया था वो उसके पहले साल। लेकिन अभी ऐसा सिचुएशन, सिचुएशन है कि, अ, पे-, गा-, छोड़ो छोड़ो, बता दिया तुमको सब। अब इधर देखो अपना काम पे आते हैं, तो क्या है, चलो अभी अपने काम पे आते हैं। किधर है स्टैटिक फ्रिक्शन, जब तक रुका हुआ है तब तक उसको बोलेंगे स्टैटिक फ्रिक्शन। एक बार मोशन स्टार्ट हो जाता है, ऑब्जेक्ट इधर रखा है और एक बार मोशन स्टार्ट हो जाता है तो उसको बोलते हैं काइनेटिक फ्रिक्शन। काइनेटिक फ्रिक्शन दो टाइप्स का रहता है। अगर स्लाइड हो रहा है, अगर स्लिप मार रहा है तो उसको बोलते हैं स्लिपिंग फ्रिक्शन या फिर स्लाइडिंग फ्रिक्शन। अगर रोलिंग हो रहा है, साइकिल अगर इधर से जा रहा है देखो, या फिर ऐसा साइकिल ही जा रहा है समझो, तो साइकिल का व्हील क्या होता है, स्लाइड होता है क्या, स्लिप होते हुए जाता है क्या? नहीं, वो रोल होता है, वो ऐसा गोल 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 घूमते घूमते आगे जाता है। तो साइकिल का व्हील जो कर रहा है उसको बोलते हैं रोलिंग। साइकिल का व्हील या फिर व्हीकल का व्हील, फोर व्हीलर का, टू व्हीलर का, व्हीकल का व्हील जो करता है उसको बोलते हैं रोलिंग। उसको क्या बोलते हैं, रोलिंग, ठीक है। तो रोलिंग का फ्रिक्शन अलग रहता है। तो जब रोल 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 होता है, ऐसा गोल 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 घूमते आगे जाता है, तब भी फ्रिक्शन रहता है, तब भी फ्रिक्शन रहता है। ऐसा कैसे रहता है, तब फ्रिक्शन रहता है कि नहीं? रोलिंग के वक्त ऐसा लग सकता है कि फ्रिक्शन नहीं रहता है, नहीं रहता है, बहुत कम रहता है, इसलिए ऐसा लगता है कि नहीं है। जब रोलिंग होता है तब फ्रिक्शन नहीं रहता क्या? नहीं रहता है, बहुत कम रहता है। लेकिन तो रोलिंग का फ्रिक्शन इस चैप्टर में नहीं है, रोलिंग का फ्रिक्शन इस चैप्टर में हम लोग नहीं देखने वाले, हम लोग बस देखने वाले स्लाइडिंग का फ्रिक्शन, ठीक है। अगर मैं डस्टर इधर रखूंगा, इधर है डस्टर रखूंगा, तो डस्टर तो रोल नहीं होता, इसको आगे लेके जाने के लिए ऐसा स्लाइड होना पड़ेगा। इधर डस्टर रखूंगा तो जब डस्टर आगे जाएगा तो डस्टर को क्या होना पड़ेगा, स्लाइड होना पड़ेगा, ठीक है। तो डस्टर ऐसा स्लाइड होता है तो स्लाइडिंग का फ्रिक्शन। अगर ये, ये अगर सर्कुलर समझो व्हीकल का व्हील है, व्हीकल का व्हील है तो ये गोल घूमते घूमते आगे जाएगा, तो इधर जो होता है वो रहता है रोलिंग रहता है, वो क्या रहता है, रोलिंग रहता है। तो रोलिंग का फ्रिक्शन बहुत कम रहता है, वो अलग रहता है, स्लाइडिंग का फ्रिक्शन अलग रहता है। एंड रुका हुआ है तब तो रुका हुआ है वो, तो फिर रोलिंग और स्लाइडिंग का मतलब नहीं। जब स्टेशनरी है तो एक ही फ्रिक्शन रहता है स्टैटिक, जब स्टेशनरी है तो एक ही फ्रिक्शन स्टैटिक, जब मूविंग है तो एक रहता है रोलिंग फ्रिक्शन एंड एक रहता है स्लाइडिंग फ्रिक्शन। ठीक है, चलो तो अभी क्या करेंगे, friction, frictional force and applied force, इनके बीच में ग्राफ निकालेंगे। क्या, frictional force and applied force, इनके बीच में ग्राफ निकालेंगे। तो देखो कैसा है। अरे राठौड़ किधर था रे तू, किधर था, बीच में किधर दिख नहीं रहा था। Frictional force and applied force, frictional force इस एक्सिस पे एंड एक्स एक्सिस पे अप्लाइड फोर्स। ठीक है, इसका हम लोग ग्राफ ड्रॉ करेंगे और ग्राफ ड्रॉ करते करते और एक बार मैं एक्सप्लेन करता हूँ लास्ट लेक्चर क्या हुआ था वो। ठीक है, चलो तो देखो कैसा है। ओके, चलो तो कैसा है, तो देखो ये है थ्री किलोग्राम का ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट कितने किलोग्राम का है, थ्री किलोग्राम का। ठीक है, और काइनेटिक फ्रिक्शन है एंड स्टैटिक फ्रिक्शन का कोएफिशिएंट दिया है। काइनेटिक फ्रिक्शन दिया है 0.4 एंड स्टैटिक फ्रिक्शन दिया है 0.1। ठीक है, हमेशा फ्रिक्शनल फोर्स का constant coefficient of frictional force 1 से कम रहता है। लेक्चर के बाद साक्षी एंड वैष्णवी क्या करो, कॉल करो मुझे, तुम लोग एक दूसरे को कॉल करो, फिर मुझे कॉल करके कॉन्फ्रेंस में ले लो, तो पढ़ाई कैसा चल रहा है मुझे एक बार पूछना है, साक्षी एंड वैष्णवी। ठीक है, चलो इधर देखो तो क्या है, mu S coefficient of static friction इतना है, वो किस पे डिपेंड करता है, coefficient of static friction तो coefficient of static friction depend करता है ये ऑब्जेक्ट एंड ये नीचे का surface. Coefficient of static friction depend करता है ये ऑब्जेक्ट एंड ये नीचे का सरफेस, तो अलग-अलग रहता है। ऑब्जेक्ट चेंज किया तो भी चेंज होता है, नीचे का सरफेस चेंज हुआ तो भी चेंज होता है, नीचे का सरफेस और ऑब्जेक्ट का सरफेस पॉलिश किया, सैंड पेपर लेके पॉलिश किया तो भी चेंज होता है। तो इनका वैल्यूज दिया है, ठीक है। चलो अभी ग्राफ निकालेंगे और एक बार मैं एक्सप्लेन भी करता हूँ ये फ्रिक्शन कैसा काम करता है, ठीक है। चलो, तो जब भी अभी, अ, फ्रिक्शन वाला न्यूमेरिकल करना है, whenever we are going to some frictional problem, problem in which frictional force is present, first we have to calculate limiting frictional force. First we have to calculate limiting frictional force. F L I M लिखा है, अभी ये छोटा है तो शायद दिखेगा नहीं तुम लोगों को स्क्रीन पे, F L I M, ठीक है। And second we have to calculate F kinetic. First we have to calculate limiting frictional force and second we have to calculate kinetic frictional force, ठीक है। और उसके बाद सोचने का स्टार्ट करने का। हाँ, तो हाँ, ये तो लिमिटिंग फ्रिक्शनल फोर्स निकालने के लिए एंड, एंड काइनेटिक फ्रिक्शनल फोर्स निकालने के लिए क्या लगता है? आर लगता है, नॉर्मल रिएक्शन लगता है। क्या लगता है? नॉर्मल रिएक्शन लगता है। तो, अ, ये 3 किलोग्राम का ऑब्जेक्ट है, तो ग्रेविटी इसको नीचे खींचेगा, कितना फोर्स है? एम जी, थ्री जी। ये 3 किलोग्राम का ऑब्जेक्ट है तो ग्रेविटी इसको नीचे खींचेगा, कितना फोर्स है? एम जी से, थ्री जी से, ठीक है। अब ये नीचे का सरफेस है तो सरफेस ऑब्जेक्ट के ऊपर अपवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लगाएगा, वो है आर, नॉर्मल रिएक्शन। अभी ये दोनों फोर्सेस किस पे है? Both forces are on the object, I both forces are on the object. ये नॉर्मल रिएक्शन भी ऑब्जेक्ट पे है एंड ये ग्रेविटेशनल फोर्स भी ऑब्जेक्ट पे है। तो अभी इस सरफेस पे ऑब्जेक्ट रखा है, बस छोड़ दिया, इतना ही किया है। एक सरफेस है, इस पे ऑब्जेक्ट रख दिया, छोड़ दिया। तो ऑब्जेक्ट इस सरफेस पे रखने के बाद बस ऐसा उड़ता है क्या? नहीं। ऑब्जेक्ट सरफेस पे रखने के बाद ऐसा फ्लोर के अंदर घुसता है क्या? नहीं। ऐसा क्यों होता है? Why? Because upward force is equal to downward force. ऐसा क्यों होता है? Because upward force is equal to downward force. तो अपवर्ड फोर्स कितना है? आर है। एंड डाउनवर्ड फोर्स कितना है? थ्री जी है। तो अपवर्ड एंड डाउनवर्ड सेम है, तो आर कितना आता है? इसको मैं 10 एज्यूम करता हूँ, एक्चुअली 9.8 रहता है। तो नॉर्मल रिएक्शन आता है 30 न्यूटन। नॉर्मल रिएक्शन आता है 30 न्यूटन। अरे, अरे, कहीं क्या हो रहा है?
तो नॉर्मल रिएक्शन क्या आता है? 30 न्यूटन। तो नॉर्मल रिएक्शन तो हो गया, पहला काम normal reaction. First step is what? We have to calculate normal reaction. Second step, we have to calculate limiting frictional force. अब लिमिटिंग फ्रिक्शनल फोर्स कैसा निकालेंगे? लिमिटिंग फ्रिक्शनल फोर्स रहता है म्यू एस इंटू आर। तो म्यू एस कितना है? 0.4 है, म्यू एस 0.4 है एंड आर कितना है? 30। तो 30 इंटू 0.4 डायरेक्टली करता हूं, इधर वैल्यूज लिखने का फिर मल्टीप्लीकेशन करने का नहीं, डायरेक्ट करता हूं। तो 0.4 mu S into R normal reaction कितना है? 30। तो 30 इंटू 0.4 कितना आता है? 12। कितना आता है? 12, बाराचा फोर्स येतो। ओके, कितीचा, कितीचा फोर्स येतो? बा-, नहीं, कितना अभी हिंदी है ना, तो, तो थोड़ा कभी कभी मैं मराठी में स्विच हो जाऊंगा तो मुझे थोड़ा बताओ। बारह, ट्वेल्व का, बारह का नहीं बोलेंगे उसको, ट्वेल्व का, बारह का थोड़ा ग-, अच्छा नहीं लगता, वो गलत लगता है। ओके, तो थोड़ा, तो ट्वेल्व का कितना है? अ, फ्रिक्शनल फोर्स कितना है? 12। ठीक है, तो 12 का मतलब क्या है इधर? तो, तो, तो 12 का मतलब क्या है? 12 का मतलब ऐसा है कि maximum static frictional force can be 12 newton. 12 newton limiting का मतलब क्या है? Maximum static frictional force can be 12 newton. मतलब जब तक ऑब्जेक्ट रुका हुआ है, as long as object is stationary, it can offer maximum 12 newton frictional force. As long as object is stationary, it can offer maximum 12 newton of frictional force. ठीक है, देखेंगे इसका भी। अब निकालेंगे काइनेटिक फ्रिक्शनल फोर्स कितना है। तो काइनेटिक का फॉर्मूला क्या है? म्यू के इंटू आर। काइनेटिक का फॉर्मूला क्या है? म्यू के इंटू आर। तो म्यू के कितना है? 0.1 एंड आर नॉर्मल रिएक्शन कितना है? 30। तो 30 इंटू 0.1, तो ये कितना आता है? 3 न्यूटन। तो ये कितना आता है? 3 न्यूटन। ठीक है, ओके। तो देखो अभी क्या है, अब देखो इधर, अ, एक्सप्लेन करते जाता हूं मैं।
चलो तुम लोग क्या करो, जो बोर्ड पे लिखा है वो लिख के ले लो। बोर्ड पे जित-, जो भी लिखा है एक बार लिख के ले लो। ग्राफ देखेंगे हम लोग अभी, ठीक है, ग्राफ देखेंगे। जो बोर्ड पे लिखा है इधर ये लिख के ले लो, नॉर्मल रिएक्शन एंड ये सब लिख के ले लो, ग्राफ देखेंगे, ठीक है। दो दो के इंटरवल पे ये ग्राफ बाद में ड्रॉ करो, वैसे इधर इतना ड्रॉ करके ले लो, ग्राफ बोलता हूं मैं ये पूरा, और इधर तक लिखो, ग्राफ बोलता हूं मैं कैसा ड्रॉ करना है, क्या है मीनिंग उसका सब, ठीक है। हाँ वैसे शर्ट नया नहीं है, शर्ट नया नहीं है, पुराना ही है, अ, थोड़ा प्रेस वगैरह किया है इसको, आयरन से प्रेस किया है तो थोड़ा अच्छा दिख रहा है। और बच्चे को चड्डी का वो भी झूठ बोला मैंने, शर्ट का भी झूठ था, शर्ट वीर्ट कुछ खरीदा नहीं है, वो कुछ नहीं खरीदा, ऐसे ही झूठ बोला। और बच्चों को भी चड्डी वड्डी कुछ खरीदा नहीं है, ऐसे ही घूम रहा है उसको। तो फी भरो तुम लोग तो मैं उसको चड्डी खरीदता हूँ, ठीक है, और मुझे भी एक शर्ट लेना है। चलो ऐसे बोला तुम लोगों को, फंसाया मैंने, ठीक है। चलो इधर तक लिखो, आगे ग्राफ देखेंगे क्या बोल रहा है ये राठौड़। चलो हो गया कंप्लीट। चलो तो आगे देखेंगे। चलो तो समझो, ए इधर दिस इज एफ अप्लाइड है। चलो इधर एफ अप्लाइड है, दो दो का इंटरवल है, 2 4 6 8 18 तक है इधर, इधर भी सेम 2 4 6 8 14 इधर आता है, इधर 18 आता है, ठीक है। चलो अभी सुनो केयरफुली, इधर इधर केयरफुली सुनो अभी। If I apply 2 newton, if I apply 2 newton, then friction also applies 2 newton in opposite direction. मैं इधर से 2 न्यूटन अप्लाई करूँगा तो फ्रिक्शन इधर से अप्लाई करता है। बहुत ज्यादा एडजस्टमेंट रहता है फ्रिक्शन का, फ्रिक्शन बहुत ज्यादा एडजस्टमेंट करता है, डायरेक्शन भी एडजस्ट करता है और मैग्नीट्यूड भी एडजस्ट करता है। If I not apply, if I don't apply any force, if I don't apply any force, then frictional force is also zero. My force zero, my force is on this axis and frictional force is on this axis. तो मेरा जीरो है तो फ्रिक्शन का भी जीरो है। तो फर्स्ट पॉइंट किधर आएगा? ओरिजिन पे आएगा, इधर फर्स्ट पॉइंट आएगा ओरिजिन पे। If I apply 2 newton तो क्या होता है? Friction also applies 2। If I apply 4 newton in this direction, मैंने इधर से 4 अप्लाई किया तो फ्रिक्शन इधर से 4 अप्लाई करता है। Maximum frictional force, maximum frictional force can be 12 newton when object is stationary. अभी स्टेशनरी है तो मैंने 6 न्यूटन किया, फ्रिक्शन भी 6 न्यूटन। मैंने 10 न्यूटन किया, फ्रिक्शन भी 10 न्यूटन। तो when my force becomes 10 newton, frictional force also becomes 10। तो ये इधर आएगा, तो इधर आएगा पॉइंट, समझ रहे हैं? When my force becomes 10, frictional force also becomes 10. When my force becomes 12, frictional force also becomes 12. तो 12 का उसका भी 12 चा, ओके ऐसा। तो किधर आएगा ये? 12 चा 12 इधर इधर आएगा, ठीक है, समझ रहा है? अब इधर गोल नहीं करता मैं, तो ये ऐसा ग्राफ होता है, स्ट्रेट लाइन। तो ऐसा ग्राफ आता है, एकदम एग्जैक्टली स्ट्रेट लाइन है। अब मैंने ड्रॉ किया है तो थोड़ा इधर ऊपर नीचे होता है, एग्जैक्टली स्ट्रेट लाइन है। अगर नहीं दिख रहा तो थोड़ा और करेंगे ऐसा, ठीक है, ठीक है, ओके। तो if I apply 12 newton force, then frictional force also becomes 12 newton. अब मेरा 12 के आगे एकदम थोड़ा फोर्स जाता है। If my force becomes 12.1, if my force becomes 12.1, मेरा फोर्स जो मैंने अप्लाई किया है, if that force becomes 12.1, तो फ्रिक्शन मैक्सिमम कितना अप्लाई कर सकता है? Friction can apply maximum 12 newton. अब खत्म हो गया फ्रिक्शन, अभी 12.1 अप्लाई नहीं कर सकता, मैंने 12 से ज्यादा अप्लाई किया है तो लफड़ा हो गया अभी। तो मेरा फोर्स बड़ा है 12.1, ये मैक्सिमम 12 दे सकता है। फ्रिक्शन फुल ट्राई मारता है, ओ, ओ, फुल ट्राई मारता है ऑब्जेक्ट को स्टेशनरी रखने का, लेकिन पॉसिबल नहीं है अभी, उसके पास मैक्सिमम 12 है, मेरे पास 12 से ज्यादा है। तो अभी फस motion start, and when motion starts, when motion starts, kinetic friction comes into picture, kinetic frictional force comes into picture. ये अभी गया मेरा 12.1, इसका 12, तो अभी मेरा बड़ा फोर्स है तो फस एंड मोशन अगर स्टार्ट होता है तो क्या होता है, काइनेटिक फ्रिक्शनल फोर्स काम में आता है, एंड काइनेटिक कितना है, 3 न्यूटन। तो क्या होता है देखो, जब तक मेरा 12 है फ्रिक्शन का भी 12 है, मैंने 12 से आगे वाला अप्लाई किया तो ये क्या होता है, इधर 4 है इधर 3। मैंने 12 अप्लाई किया तो फ्रिक्शन भी 12 अप्लाई करता है। मैं 12 के आगे जाऊंगा तो मोशन स्टार्ट, मोशन स्टार्ट हो गया तो फ्रिक्शन फंस करके नीचे आता है, कितना होता है, 3 न्यूटन पे आता है। फ्रिक्शनल फोर्स फंस करके नीचे आता है, 3 न्यूटन पे आता है। उसके बाद तुम लोग 14 लगाओ, तुम लोगों ने 14 लगाया तो भी फ्रिक्शन 3 न्यूटन, 16 लगाया तो भी फ्रिक्शन 3 न्यूटन, 17 लगाया तो भी 3 न्यूटन, 17.15 फोर्स लगाया तो भी 3 न्यूटन। समझ रहे हैं ना? एक एग्जांपल बोलता हूं मैं 18 न्यूटन का, समझो मैंने इधर 18 न्यूटन लगाया, 18, 18, अगर मैंने 18 लगाया, फ्रिक्शन के पास तो मैक्सिमम 12 है, 12 से अब मेरा बड़ा है, मेरा मतलब फोर्स बड़ा है, तो 12 से मेरा फोर्स बड़ा है, अब फोर्स बड़ा है तो मोशन स्टार्ट हो जाएगा। ओके, फोर्स बड़ा है इससे तो मेरा फोर्स बड़ा है तो मोशन स्टार्ट हो गया। And when motion starts, motion start हो गया तो ये कुछ काम का नहीं है, तो फ्रिक्शन कौन सा, 3 न्यूटन का। तो मैंने अप्लाई किया 18 न्यूटन का फोर्स और फ्रिक्शन कितना ऑफर करता है, 3, तो अप्लाइड है 18 एंड फ्रिक्शन कितना अप्लाई करता है, 3, तो इधर पॉइंट आएगा, इधर पॉइंट आएगा, तो फ्रिक्शन बढ़ता है, बढ़ता है, बढ़ता है, बढ़ता है, बढ़ता है। एक बार मोशन चालू हो गया तो फंस करके नीचे आता है, फिर कांस्टेंट रहता है। क्लियर? चलो कमेंट करके बोलो क्लियर है क्या ग्राफ, कमेंट करके बोलो, फिर ड्रॉ करो। क्लियर है क्या रे? थोड़ा कमेंट करते जाओ। आजकल तुम्हारा क्या हो रहा है, लेजीनेस बहुत ज्यादा दिख रहा है, कमेंट्स आता नहीं, कुछ आता नहीं। एक तो वैसे भी फीस नहीं देते, बोर हो रहा है टीच करके, आ, फिजिकल लेक्चर चालू नहीं है, जोक्स नहीं हो रहा, ठीक है, तो वैसे भी बोर हो रहा है, तो तुम लोग कमेंट्स नहीं करते तो मुझे थोड़ा मजा नहीं आ रहा, कमेंट करते जाओ। क्लियर? चलो लिखो। 3 इधर रहता है काइनेटिक फ्रिक्शन, जब object comes into motion, when object comes into motion, frictional force becomes 3 newton, frictional force becomes 3 newton. ठीक है, चलो लिखो। लेक्चर बंद हो गया अभी तो वापस एक बार कनेक्ट करो। चलो ग्राफ होने के बाद मुझे डन भेजो, ग्राफ ड्रॉ होने के बाद डन भेजो। चलो करो, चलो वापस एक बार ज्वाइन करो, वापस ज्वाइन करो और फिर ये ड्रॉ करके ले लो।